हाई गाईज मैं लोट चुका हूँ मेरे नए वीडियो के साथ और मेरे साथ आज है एक क्लासिक बाइक जो है यामा की आरेक सेरिस और यह यामा आरेक्स वन थाटी फाई है अब देख सकते हैं इसके कंडिशन काफी बुरी है काफी दूल जम चुका है उसय पर क्लासिक पोक देख सकते हैं उसका स्पेरिकल हएड लम देख सकते हैं जो काफी आरेक्स अबस में था आरेेकस जिसके यह बीच में लंबा रवाट दिया हुआ है ताकि बच्चा हमसे बैठ सके पैर रख सके अपना इस पाइक में आप देख सकते हैं स्पीडो मीटर नहीं सिर्फ चाबी डालने के लिए की होल है यह फ्यूल टैंक लिड है यह यामा की बेजिंग है यह यामा का इंजिन कि बाइक काफ़ी लंबी और यलो कलर में आप देखी सकते हैं इसको और यह रिफ्लेक्टर यह इसकी आगे की ब्रेक इसका क्लुच है यह इसका क्लुच अ हमकि यह गेर है सारे गेर पीछे है चारो गेर इसका रियर ब्रेक है इसको किक रॉड इसकी सैलेंट सर्दीख सकते हैं जो और एक संडेड में भी यूज किया गया था इसको स्टाइलिश मेटल मटगार्ड कि इसका सस्पेंशन है रियर अभी अगर इस बाइक को रिस्टोर किया जाए तो यह बाइक काफी शांदर लगेगी काफी कॉलेज के बज्चों की डिमांड है इस बाइक पर आरीड सीरीस रेक संडेड सागह जैसे आप ने देखरेंगे रेक्स私 35 कि यह लेजंडरी बाइक था उस जमाने का कि इसका 135cc का इंजिन था पेट्रोल इंजिन की इसकी पीकक काफी शांदर ची टू स्ट्रोक बाइक था यह आज कल सारी बाइक फोर्स ट्रोक आने लगी है कि अबिए टूश्य भाइक बन दो गई है क्योंकि कि काफी पॉलिशन होता है टूश्ट्रोक से इसलिए अभी बिया कि सुरी ये टूश्ट्रूप वाले बाइक की ताकट कम कर दी गई और पॉलिशन कम होने की वाज्य कम करने के लिए इसकी पावर भी कम कर चुक है तो पीकप कम हो जाती है कंपेट तो उस टाइम के वन थर्टी फई सीसी और भी के वन थर्टी फई सीसी का कि काफी शांदर लुकिंग बाइक है काफी गंदी होगी इसलिए थोड़ी अच्छी नहीं दिख रहे हैं इस वीडियो के लिए इतना ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा लाइक बटन बढ़ेगा शेयर करेगा और कमेंट जरूर करेगा अपने थोट्स इस बाइक के बार में थैंक यू